नमस्कार दोस्तो फिर से एक नेव वीडियो में आपको स्वागत हैं दोस्तो इस वीडियो में आप सीखेंगे सिर्फ एकाउंट नमबर डाल करके और विधवा पेंशन विकलांग पेंशन और बीर्ध पेंशन का पैसा कैसे चेक करते हैं जो आपके एकाउंट में पैसा आया या नहीं आया है तो सिर्फ घर वेठे अपने मोईल से आसानी से चेक कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखे और दोस्तों आप से छोटी सी रिक्वेस्ट है इस चैनल पर पहली बार आएं है तो फिरीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लिस्ट निकाल सकते हैं ठीक है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले अपने मुवाइल में किसी ब्राउजर को ओपेन कर लेना है तो दोस्तों मैं यहां पर गूगल ब्राउजर को ओपेन कर लिया हूं और सर्च में यहां पर टैप कर करना है दोस्तों सर्च कर देने के बाद अब आपको क्या करना है यहां पर इस तरह से पेज खुल के आ ब्लॉक डिस्टिक डिपार्टमेंट इसके उपर में किलिक करना है इसके उपर किलिक कर देने के बाद अब आपके सामने में फिर से एक नया पेज खुलके आजागा अब आपको क्या करना है सबसे पहले यहां पर त्री डॉट के उपर में किलिक करके इसको सबसे पहले डेक् और अप्litल को करना गया है अब आपको यहां पर एक लिए जाता है चार और टो के यहां पर नबर वाला जो है चेक बेनेफीसरी पैमेंट history after after my 2020 ठीक है तो यहाँ पर आपको दूसरा नमबर वाला जो link है इसके उपर में किलिक कर देना है यह जो link है इसके उपर में किलिक करना है इसके उपर किलिक कर देने के बाद दोस्तो अब आपके साने में इस तरह का पेज खुल के आ जाता है अब यहाँ पर आपको सबसे पहले इस बॉक्स में डिश्टी का नाम सेलेक्ट करना है आपका जो भी डिश्टी का नाम है इस बॉक्स में फिल कर देना है उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक का नाम फिल करना है उसके बाद यहाँ पर beneficiary ID में account number को select कर लेना है उसके बाद अब आपको यहां पर इस box में account number डाल देना है ठीक है उसके बाद यहां पर search वाला जो option है इसके उपर में click करके आप असानी से अपने mobile से check कर सकते हैं तो चलिए यहां पर हम आपको बतायते हैं यहां पर सबसे पहले जीला का नाम select कर ले ठीक है उसके बाद दोस्तों अब आपको यहां पर बेनिफिसरी आईडी को सेलेक्ट कर लेना है तो यहां पर एकाउंट नमबर को सेलेक्ट करना है उसके बाद अब आपका जो भी एकाउंट नमबर है इस बॉक्स में यहां पर फिल कर देना है तो चलिए यहां पर हम एकाउ प्राचबल जो आप्षन है इसके उपर में क्लिक कर देते हैं इसके उपर क्लिक कर देने के बाद आपके सान्य में यह जितना भी विध्वा पेंशन विकलांग पेंशन का जो पैसा है उसका लिस्ट यहां पर खुल के आ जाएगा तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं यहां पर आप टोटल देख सकते हैं जो कितना बार पैसा आ गया है आपके बैंक एकाउंट में तो यहां पर यानि 18 वर पैसा इनको मिल चुका है बैंक एकाउंट में उसके बाद में किस साल में मिला है यहां पर साल भी मिल जाता है ठीक है उसके बाद यहां पर गाओं का नाम मिल जागा उसके बाद किस चीज का यह पैसा है यहां पर आपको देखने को मिल जागा उसके बाद किसके नाम से है यहाँ पर नाम भी मिल जागा उनका पती का नाम और यहाँ पर एज मिल जागा उसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर आयू मिल जागा ठीक है यहाँ पर आयू मिल जागा तो यहाँ पर देख सकते हैं उम्र मिल जागा किस माह से किस माह तक पैसा मिला है यहाँ पर माह का नाम मिल जागा यू टी आर नमबर मिल जागा और रकम यहाँ पर देख सकते हैं 400 रुपया करके पर तेक महिना इनको बैं पैसा आपके बैंक एकाउंट में भेजा गया है तो यहां पर देख सकते हैं उसके बाद यहां पर भुक्तान की इस्थिति तो यहां पर देख सकते हैं सभी में यहां पर सक्सेस सक्सेस यहाँ पर success का मतलब है जो आपके bank account में पैसा भेजा जा चुका है तो इस तरह से आप यहाँ पर success करके देख सकते हैं तो दोस्तो इसी तरह से सिर्फ account number डाल करके गिद्वा pension, विकलांग pension का पैसा आसानी से अपने mobile से चेक कर सकते हैं तो दोस्तो विडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को subscribe करे विडियो को एक लाइक जरूर करे तो मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में तब तक के लिए जा ही